एक बार भैया पढ़ने में अगर आप जान लगा दो ना, दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं जो तुम्हारा सिलेक्शन रोक दे, इसकी गारंटी मेरी रही। ये पढ़ने के लिए लाखों का सब्सक्रिप्शन, लाखों हजारों का बुक्स खरीद ले, यहाँ से पढ़े वहां से पढ़े, कभी सिलेक्शन नहीं होगा, मैं से लिख के ले लो। क्योंकि जज्बा पैदा करना पड़ता है यार, अंदर से अपने आप को चलाना पड़ता है, अपना हंड्रेड परसेंट देना पड़ता है सिलेक्शन लेने के लिए। कोई तुम्हारे लिए नहीं आएगा कि भैया मैं तुम्हारा सिलेक्शन करा दे रहा हूँ, ये करा दे रहा हूँ, वो करा, कोई नहीं आएगा। तुम्हारे दोस्तों बैकअप कौन है? सिर्फ तुम हो। क्या चीज का शर्म आ रहा है यार? भूख से, गरीबी से, लाचारी से, लोगों के तानों से, नाकामयाबी से, ऐसे भी तुम मरे हुए हो। तुम दुनिया में कुछ करने के लिए थोड़ी पैदा हुए। तुम्हें लोग कोई काउंट करता है क्या? कोई गरीब का कोई काउंटिंग होता है इस देश में? कुछ नहीं होता। सिर्फ एक ही बार काउंट होता है जब जनगणना होती है तब, वरना। सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। RPF CONSTABLE SI की नई भर्ती का फाइनल एग्जाम डेट निकल के सामने आ चुका है और इसका एग्जाम जनवरी से स्टार्ट हो रहा है कांस्टेबल का, और जो दोस्तों आपके सब इंस्पेक्टर का पेपर है वो भैया दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। तो अब मात्र आपके पास ले दे के 45 दिन का टाइम बचा हुआ, तो इन 45 दिनों के अंदर आप कैसे एग्जाम की तैयारी करो, इससे आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। आप सभी के लिए कंप्लीट स्ट्रेटेजी प्लान लेके आया हुआ हूं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने सारा दोस्तों यहाँ पे बोर्ड पे लिख के एक्सप्लेन किया हुआ है। आज आपको कंप्लीट study plan बताने वाला हूँ। जो ये बच्चा वीडियो पूरा देख लेगा और इस स्ट्रेटेजी के साथ तैयारी करेगा, उसका हंड्रेड परसेंट RPF CONSTABLE SI की भर्ती में सिलेक्शन कंफर्म है। किसी का बाप उसका सिलेक्शन नहीं रोकने वाला। पूरा कंप्लीट स्ट्रेटेजी बताऊंगा, वीडियो शुरू से जरूर देखना। वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि मेरे दोस्त एक चीज याद रखना, बहाने सबके पास होते हैं कि इसके चलते मैं सिलेक्शन नहीं ले पाया, इसके चलते मैं फेल हो गया, लेकिन रिजल्ट सबके पास नहीं होता। जिसके पास बहाना है उसके पास रिजल्ट नहीं है, और उसके पास रिजल्ट है उसके पास बहाने नहीं है। तो बहाना नहीं बनाना है, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन लेके आना यार। किसी का बाप तुम्हारा सिलेक्शन नहीं रोक सकता, मैं आपको लिख के दे रहा हूँ। सबसे पहले हम लोग देखते हैं दोस्तों आपके RPF CONSTABLE SI की भर्ती में जो टॉपिक्स होते हैं कौन कौन से टॉपिक। देखिए जीके जीएस का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। अब देखिए जीएस तो फंस जाता है लेकिन जीके नहीं फंसता है। जीके कहां कहां से गिरा देता है बच्चों को पता नहीं चलता, लेकिन जीके के भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ठीक है, जो कि भैया फंसते हैं। जीएस के भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो कि भैया फंसते हैं। अब ये कौन कौन से टॉपिक है वो दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं। इसी के साथ मैथ का अगर आप तैयारी करोगे तो रीजनिंग मैथ का बेटा है। अगर मैथ आप ठीक से पढ़ लोगे तो रीजनिंग ऑटोमेटिक आपको समझ में आना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैथ और रीजनिंग भी भैया आराम से आप कवर कर सकते हो और 120 में से 110 नंबर कंफर्म आएगा। मैं आपको जो दोस्तों टॉपिक बताने वाला हूँ उस टॉपिक को बस कवर करना, क्योंकि देखिए अभी एक्चुअली मेन चीज क्या है ना, अभी आपको क्या क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो आपको सिलेबस कंप्लीट करना चाहिए था, बट अगर अभी तक आपने सिलेबस कंप्लीट नहीं किया तो अब टाइम नहीं बचा हुआ सिलेबस कंप्लीट करने का। अब भैया जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं बता रहा हूँ उस टॉपिक को खाली कवर कर लेना, ठीक है। History, political, economic, science, static GK से, ठीक है, ये सारे टॉपिक्स मैं आपको अभी इस वीडियो में बताने वाला हूँ, इसको कवर कर लेना। बात बाकी दोस्तों हो गया, क्योंकि सिलेबस अब कंप्लीट करने का टाइम उतना आपके पास नहीं है। बात बाकी अभी पीवाईक्यू लगाना बहुत जरूरी है। चलो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहते हैं, आप ऑनलाइन लगा सकते हो, ऑफलाइन लगा सकते हो, किसी भी बुक के ऑथर से लगा सकते हो, लेकिन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि यही दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पैटर्न का आपको नॉलेज बताएगा, ये आपका बहुत जरूरी है। इसके बाद रिवीजन करना, जो भी पीवाईक्यू लगाओ इसको रिवीजन करना और मॉक टेस्ट लगाना, ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है जो कि एक एस्पिरेंट को अभी हाल फिलहाल में 45 डेज तक करना ही चाहिए, ठीक है। और दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करते हैं, जैसे कि सबसे पहले हम लोग लेते हैं किसके टॉपिक? जनरल अवेयरनेस के। आप सभी को पता है जनरल अवेयरनेस का जो टॉपिक है वो ज्यादातर फंस जाता है। और आप देख लीजिएगा RPF CONSTABLE SI की भर्ती हो, चाहे एसएससी जीडी की हो, चाहे बात बाकी हो सीजीएल सीपीओ किसी की भी हो, ज्यादातर क्वेश्चन जीएस के जो आपका स्टैटिक जीके, यहाँ से क्वेश्चन ज्यादातर फंसता है। और क्वेश्चन कहाँ ज्यादा पूछा जाता है आप देख सकते हैं, जो आपके टॉपिक्स हैं, मैं ये टॉपिक बता रहा हूँ, ये सारे टॉपिक को एक एक दिन आपको कवर करना है। आज दोस्तों आपने ये सारे टॉपिक को एक दिन करे कवर करोगे ना, ज्यादा नहीं पंद्रह बीस दिन के अंदर आप सारे टॉपिक को कवर कर लोगे। और एक बार टॉपिक आप कवर कर लेते हो और सारे टॉपिक जो कवर होगा इसका प्लेलिस्ट में टेलीग्राम चैनल आपको मिलेगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन आपको मिलने वाला है, तो फटाफट जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। सबसे पहले दोस्तों इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करते हैं, बुक्स और ऑथर। ये दोस्तों एक ऐसा चैप्टर है जहां से ज्यादातर क्वेश्चन गिरते हैं और 100% RPF CONSTABLE SI की भर्ती में कोई ना कोई टॉपिक का दोस्तों क्वेश्चन जरूर गिरेगा, कोई ना कोई बुक के ऑथर के बारे में जरूर पूछा जाएगा, बुक्स और ऑथर का ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके बाद इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, जो भी हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं उसके बारे में दोस्तों क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। ये आर्टिकल वगैरह भी आपको याद कर लेने हैं, ठीक है। मैं आपको एक बार और बोल दूं, जितना भी आपको बता रहा हूं सभी का प्लेलिस्ट मेरे दोस्तों टेलीग्राम चैनल को मिलेगा, टेलीग्राम चैनल को जाकर फटाफट ज्वाइन कर लो, ठीक है। इसके बाद जो भी दोस्तों हमारे युद्ध हुए, जैसे पानीपत का युद्ध कब हुआ था, सेकंड पानीपत का युद्ध कब हुआ था, तो हिस्टोरिकल जो बैटल है उसके बारे में दोस्तों आपको पढ़ना बहुत जरूरी है, ठीक है। वो आपके दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दोस्तों आपके जो इंपॉर्टेंट टेम्पल्स हैं हमारे, जो कि दोस्तों प्रमुख मंदिर है हमारे भारत देश का, वो मंदिरों के बारे में पढ़ना बहुत जरूरी है क्योंकि वहां से भी दोस्तों ज्यादातर क्वेश्चन गिरते हैं। इसके बाद दोस्तों हमारे स्टेट के फेस्टिवल्स, हर स्टेट का अपना अलग अलग फेस्टिवल होता है, आप सभी को पता है। जैसे उड़ीसा का अलग, झारखंड का अलग, बिहार का अलग, उत्तर प्रदेश का अलग, केरला का अलग। तो वो दोस्तों आपको स्टैटिक जीके में दोस्तों आपको जो भी है फेस्टिवल वगैरह के बारे में पढ़ना होगा। हर स्टेट का अपना अपना फेस्टिवल होता है, उसके बारे में आपको पढ़ना बहुत जरूरी है। इसके साथ दोस्तों डांस, अब देखिए डांस भी बहुत सारे स्टेट का अलग अलग है और ये डांस के टॉपिक से हर बार क्वेश्चन गिरता है हंड्रेड परसेंट। मैं आपको जितने भी टॉपिक्स बता रहा हूं ना, ये सारे टॉपिक एक नंबर आपको दिलाएंगे। सोच लो, अगर सोच लो ये बारह टॉपिक बता रहा हूँ, बारह में से बारह नंबर कंफर्म है आपका, अगर ये सब टॉपिक कवर कर लो तो पक्का हंड्रेड परसेंट इसी टाइप का है, क्योंकि हर टॉपिक से एक दो क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। तो डांस से दोस्तों आपको आता है तो डांस के बारे में पूरा जान लेना है, कौन से स्टेट है, कौन से नृत्य फेमस है, पढ़ना बहुत जरूरी है। इसके साथ दोस्तों आपके हेडक्वार्टर्स, तो जो डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है, ठीक है, और क्या बोलते हैं आपका, बहुत सारे जितने भी हमारे दोस्तों प्रमुख संस्था वगैरह है उनके हेडक्वार्टर के बारे में आपको पढ़ना बहुत जरूरी है, वो हेडक्वार्टर के बारे में पढ़ लेना, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आ, दोस्तों सबसे बड़ी चीज है कि हमारे संशोधन, ठीक है ना, जैसे कि दोस्तों किसी भी आर्टिकल में क्या संशोधन हुआ है उसके बारे में भी दोस्तों पढ़ना बहुत जरूरी है। अमेंडमेंट के बारे में अगर आप नहीं पढ़ोगे तो फिर भैया बहुत दिक्कत है। तो ये बहुत सारे संशोधन वगैरह हुए हैं तो अमेंडमेंट के बारे में पढ़ना बहुत जरूरी है, तो वो आप एक पढ़ लेना संशोधन, ठीक है, जो भी आर्टिकल्स वगैरह में संशोधन हुए वो भैया आप मान लेना, आराम से आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद रिवर और लेक, जो भी दोस्तों हमारी प्रमुख नदियां हैं उनके बारे में पढ़ना बहुत जरूरी है, ठीक है। सबसे मीठा जल कहाँ आता है, झील वगैरह कहाँ है, तो वो सब भी दोस्तों पढ़ना बहुत जरूरी है, तो ये दोस्तों आपके कवर करना है। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं जो भी हमारे इंडियन नेशनल मूवमेंट जो भी हमारे हुए हैं, जो भी भारत आजाद करने के लिए प्रमुख आंदोलन वगैरह हुए हैं, उसके बारे में पढ़ना बहुत जरूरी है। अगर उसके बारे में आप नहीं पढ़ोगे फिर भैया आपको बहुत बड़ा दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। तो वो दोस्तों आपको पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि वहां से भी एक से दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, आप देख लेना। और दोस्तों आज तक जितने भी एग्जाम हुए हर बार दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रीवियस ईयर का भी RPF CONSTABLE की भर्ती का पेपर देखना, मैंने पूरा एनालिसिस करने के बाद ही ये सारे टॉपिक चुने हैं। हर टॉपिक से दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन पूछा ही जाता है, तभी तो मैं आपको बता रहा हूं, तो मैं क्यों बताऊं। तो ये दोस्तों हो गए, ये दोस्तों आपको पढ़ना बहुत जरूरी है, ठीक है। और ये दोस्तों आपके सब इंडियन स्टेट्स, जो भी हमारे दोस्तों इंडिया के स्टेट वगैरह है उनके नाम आपको जानना है, ठीक है। और दोस्तों उनका कैपिटल क्या है, से इंडिया कैपिटल क्या है, यूपी का कैपिटल क्या है, वो वगैरह के बारे में आपको जानना है। ये स्टैटिक दोस्तों आपके जीके का आता है, जो कि आपके जनरल अवेयरनेस में है, ये दोस्तों यहाँ से गिरता है। इसके बाद दोस्तों अगर हम लोग करंट की बात करें तो करंट अफेयर्स में कहाँ कहाँ ज्यादा क्वेश्चन पूछा। देखिए एक तो करंट अफेयर्स पूरा कवर करना इंपॉसिबल है, वो कहीं से भी क्वेश्चन डाल सकता है, लेकिन करंट अफेयर्स के भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जहां से ज्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि हमारे स्पोर्ट्स के, अभी स्पोर्ट्स में किसने गोल्ड मेडल लेके आया, किसका ब्रोंज आया, तो हमारे भारत देश में जो ओलंपिक्स वगैरह हुए कौन कौन से ओलंपिक हुए, उनका नाम वगैरह, तो स्पोर्ट्स के आपके जीके के पक्का एक से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद दोस्तों हमारे इंपॉर्टेंट स्कीम, हमारे गवर्नमेंट की तरफ से कौन कौन सा इंपॉर्टेंट स्कीम अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है और उसमें क्या फायदा हो रहा है, उसके बारे में भी एक से दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, आप देख लेना। इसके बाद अवार्ड, हाल ही में कौन कौन से अवार्ड किस किस को मिले हैं, इसके बारे में भी देखिएगा, एक से एक दो क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। इसके बाद दोस्तों मिलिट्री एक्सरसाइज, जो भी हमारे देश में दोस्तों मिलिट्री एक्सरसाइज वगैरह होते हैं, किसी अदर रसिया के साथ हो गए, यूक्रेन के साथ हो गया, आपके इसराइल के साथ हो गया, हो गया, तो वो दोस्तों मिलिट्री एक्सरसाइज के बारे में भी एक से दो क्वेश्चन हाल ही में हर दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इस एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। इसके बाद सीएम और गवर्नर, हर स्टेट का अपने अपने अलग अलग सीएम होते हैं, तो सीएम और गवर्नर के बारे में आपको जानना बहुत जरूरी है। इसके बाद कैबिनेट मिनिस्टर, मतलब आप सोचो शिक्षा मंत्री कौन है, उद्योग मंत्री कौन है, सड़क विभाग का मंत्री कौन है, निर्मला सीतारमन कौन है, इस टाइप के क्वेश्चन आते ही हैं। निर्मला सीतारमन तो भैया बहुत डेंजर है, उसको तो बनना नहीं चाहिए था, लेकिन वो बना दिया गया है मोदी चाचा की तरफ से। बहुत डेंजर औरत है भाई। अभी सुने यूपीआई में भी टैक्स लगने वाला है, मतलब अब ट्रांजेक्शन करोगे तो उस पर भी आपको पैसा भरना पड़ेगा, बहुत डेंजर सिचुएशन है, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों आपके जीके जीएस के, ठीक है। ये आप एक बार स्क्रीनशॉट मार लो और हर टॉपिक को एक दिन जो कवर कर लेना, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। और ये सारे टॉपिक आपको दो दो नंबर तीन तीन नंबर दिलाने वाले हैं। जो पचास नंबर का पेपर आया, दो से तीन नंबर तो हर टॉपिक से ही आएगा। मैक्सिमम दोस्तों क्वेश्चन यही टॉपिक से आने वाला है। अच्छा स्कोर रखना है तो इस सारे टॉपिक आपको कवर करना बहुत जरूरी है। ये हो गया दोस्तों पचास नंबर का आपका खत्म हुआ। अब आते हैं हम लोग पैंतीस नंबर पे, जो कि तो भैया रीजनिंग का पेपर है, जहां से पैंतीस नंबर के सवाल पूछे जाएंगे। रीजनिंग के मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स बताने वाला हूं, जहां से हंड्रेड परसेंट प्रीवियस ईयर का आप सॉल्व मारना, मॉक टेस्ट लगाना, इन्हीं टॉपिक से ज्यादातर क्वेश्चन पूछे गए हैं। किन टॉपिक से तो भैया तीन क्वेश्चन, किन टॉपिक से दो क्वेश्चन और किन टॉपिक से चार क्वेश्चन तक पूछ लिए गए हैं। तो ये कौन कौन से टॉपिक्स है, देखिए सबसे पहले दोस्तों मैथमेटिकल ऑपरेशन। जैसे मैंने आपको कहा था मैथ बाप है तो रीजनिंग बेटा है, मैथ तो क्लियर करोगे भैया ऑटोमेटिक रीजनिंग भी क्लियर हो जाएगा। तो मैथमेटिकल ऑपरेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
इसके बाद दोस्तों आपके ब्लड रिलेशनशिप पे क्वेश्चन आते ही आते हैं, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आना ही आना है और ये क्वेश्चन आता ही आता है। इसके बाद दोस्तों आपके सीरीज का क्वेश्चन आता है, एनालॉजी का क्वेश्चन आता है, वेन डायग्राम का दोस्तों क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, दो से तीन क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टेटमेंट कंक्लूजन के भी दोस्तों एक से लेकर दो क्वेश्चन आराम से पूछे जाते हैं। अगर आप थोड़ा सा तैयारी करोगे तो आप आराम से दोस्तों यहाँ पे एग्जाम में भैया पैंतीस से पैंतीस नंबर नहीं तो भैया पैंतीस से आराम से सोच लो आपका बत्तीस नंबर या तैंतीस नंबर तो किसी का बाप नहीं रोकने वाला, अगर आप सारे टॉपिक्स को कवर कर लेते हो तो, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यही टॉपिक पे ज्यादातर फोकस करना है। इसके बाद फिंगर क्लासिफिकेशन के भी एक से दो क्वेश्चन आते हैं, डाइस के क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। इसके बाद पैटर्न पजल के भी क्वेश्चन आते ही आते हैं, इसके बाद पेपर कटिंग और फोल्डिंग के भी क्वेश्चन आते ही आते हैं। इसके बाद कोडिंग डिकोडिंग तो भैया फेमस है, इसके तो हर एग्जाम में क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं रीजनिंग के मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है, जहां से रीजनिंग के ज्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप इस पे थोड़ा सा डेडिकेशन तैयारी कर लो तो फिर सिलेक्शन कोई रोकने वाला नहीं है मेरे दोस्त, ठीक है। लोग बोलते हैं हमारे पास टाइम नहीं है, हमारे पास पढ़ने का मौका नहीं। भैया मैं एक चीज बता दूं, आप लोग तो ऐसे भी मरे हुए हो, क्योंकि नाइन्टी परसेंट जो भी बच्चे गवर्नमेंट जॉब एग्जाम की तैयारी करते हैं सब मिडिल क्लास फैमिली के ही होते हैं, जो कि गरीब के बच्चे होते हैं। तो भूख से, नाकामी से, लोगों के तानों से, जिल्लत से, ऐसे भी आप मरे हुए हो। तो मेरे दोस्त अब तो आपको जीने का मौका आया है, कुछ करने का मौका आया है, ए क्लास बी क्लास का नौकरी करके अपने बाप माँ का नाम रोशन करने का मौका है। तो अभी क्यों डिमोटिवेट हो रहे हो कि हमसे नहीं हो पाएगा? अरे तुमसे नहीं होगा तो साला किससे नहीं हो पाएगा? मेहनत तो करके देखो एक बार, एक बार सौरभ भाई ने जो भी स्ट्रेटेजी बता रहे हैं, जो भी टॉपिक बता रहे हैं, कवर करके देखो। नंबर नहीं आया तो फिर बोलना क्या बोला था Sourav Mishra inform चैनल ने। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अगर नहीं आए तो ये सारे टॉपिक से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड इन वन परसेंट, हंड्रेड भी नहीं वन परसेंट मैं बोल रहा हूँ, हंड्रेड इन वन परसेंट, सोच लो। अब हम लोग बात करते हैं मैथ के बारे में। तो देखिए मैथ के दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में आपको बताने वाला हूं। मैथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जहां से ज्यादातर मैथ के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि आपका दोस्तों नंबर सिस्टम, इसमें हर, हर देखिएगा इस शिफ्ट के एग्जाम में नंबर सिस्टम से परफेक्ट क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाएंगे, परसेंटेज के भी क्वेश्चन आएंगे, इसके बाद रेशियो एंड पर्पस के भी आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और प्रीवियस ईयर में हंड्रेड परसेंट यही सारे टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे। इसके बाद दोस्तों average, simple interest, compound interest, profit loss, ठीक है, इसके बाद डिस्काउंट, ये सारे जो टॉपिक्स हैं ये मैथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और ज्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। यूज टेबल ग्राफ्स, यहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Mensuration, time and distance, time and work, whole number, ये देखिए ये सारे जो मैं टॉपिक्स आपको बता रहा हूँ ये मैथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में आता है। ये टॉपिक्स अगर आप कवर कर लो थर्टी फाइव नंबर किसी का बाप नहीं रोक सकता है। अगर आपका एक दो गलत भी हो जाए तो थर्टी थ्री या थर्टी फोर नंबर तो आराम से आ जाएगा। ये सारे टॉपिक को आप कवर कर लो कि यही सारे टॉपिक ज्यादातर क्वेश्चन आता है। मैथ में भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, लेकिन उन टॉपिक ज्यादातर क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, ये टॉपिक से पूछा जाता है। रीजनिंग में भैया बहुत सारे टॉपिक्स हैं, लेकिन रीजनिंग में भी सारे टॉपिक से क्वेश्चन नहीं आते, इन टॉपिक से ज्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक बार कवर करके देखो, रीजनिंग के हो गए, करंट अफेयर्स के ये टॉपिक हो गए, इस टॉपिक से करंट अफेयर्स का देख लेना बारह से लेके पंद्रह क्वेश्चन आराम से ये सारे टॉपिक से ही आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप करंट अफेयर्स का भी देख सकते हो, जो आपके दोस्तों जनरल अवेयरनेस का आता है, ठीक है, स्टैटिक जीके भी हम लोग बोल सकते हैं, ये सब का। तो ये सब तो ऐसे इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर आप इसको एक महीना मात्र पैंतालीस दिन के अंदर आप तैयारी करो, ठीक है, हर दिन एक ही सब्जेक्ट को, जैसे कि आपका रीजनिंग का एक सब्जेक्ट हो गया, मैथ का एक सब्जेक्ट हो गया, आपके जनरल अवेयरनेस या करंट अफेयर्स एक सब्जेक्ट हो गया, तैयारी करो तो 45 दिन के अंदर क्या एग्जाम नहीं निकलेगा। और ये सब पढ़ने के बाद मैक्सिमम टाइम आपको कहाँ पे खर्च करना है, मैक्सिमम टाइम आपको खर्च करना है प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर लगाने में। अब प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर हम लोग कैसे लगा सकते हैं? देखिए ऐसा कोई भी नहीं लिखा है कि प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर आप बुक से लगाओगे तो ही सिलेक्शन होगा, आप ऑनलाइन लगाओगे तो ही सिलेक्शन होगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर RPF CONSTABLE का आपके पास कोई बुक है, किसी पब्लिकेशन का है, चाहे वो दोस्तों किरण का हो, चक्षु का हो, आ, क्या बोलते हैं दिशा का हो, आप सोच लीजिए आपका वो पेनिकल पब्लिकेशन हो, किसी का भी हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बुक में कंटेंट सेम होता है, बस पब्लिकेशन वगैरह अलग हो जाते हैं और कुछ नहीं। सेम किसी का क्वेश्चन थोड़ा हार्ड होगा, किसी का क्वेश्चन थोड़ा इजी होगा, किसी का क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, सबका एक ही पैटर्न होता है। इसीलिए कभी भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। जो भी आपके बुक्स हैं अभी उसको दोस्तों प्रीवियस ईयर का सॉल्व मारना स्टार्ट कर दो। पर डे आपको करीबन दो से लेके तीन दोस्तों प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर लगाना है। इसी के साथ आपको जो भी सॉल्व पेपर वगैरह लगा रहे हो, जो भी आप पढ़ रहे हो, उसको रिवीजन करना। रिवीजन करने के लिए एक घंटा का टाइम स्पेशली बाहर करना, पर डे आपको रिवीजन करना पड़ेगा। बिना रिवीजन के कभी भी सिलेक्शन नहीं होता है। जितने भी लोगों ने आज तक सिलेक्शन लिया है सबने भैया रिवीजन किया है, बार बार उस चीज को रटा है, ठीक है, अपना हंड्रेड परसेंट दिया है। क्योंकि भैया पढ़ाई का एक ही नियम है, क्या है, या तो भैया पढ़ाई के लिए दुनिया का सब कुछ छोड़ दो, या तो भैया पढ़ाई छोड़ दो, ठीक है, तो वही दोस्तों सिस्टम है। तो भैया या तो आप पढ़ाई छोड़ दो या तो पढ़ाई के लिए दुनिया में सब कुछ जो भी है आपका सब छोड़ दो। सिलेक्शन किसी का बाप नहीं रोक सकता। मैं दोस्त मैं बता रहा हूँ, वर्दी इंतजार कर रही है RPF CONSTABLE एसआई की, बस जाना है, पहनना है और देश की सुरक्षा के लिए भैया खड़ा होना है, रेलवे की सुरक्षा के लिए। तो वो जो जोश है वो आता है इंसान के अंदर, बस थोड़ा पढ़ने का जज्बा होना चाहिए। एक बार भैया पढ़ने में अगर आप जान लगा दो ना, दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं जो तुम्हारा सिलेक्शन रोक दे, इसकी गारंटी मेरी रही। ये दोस्तों आपको करना है। इसके बाद मॉक टेस्ट वगैरह आप हो सके तो दिन में एक से दो लगे लगा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। और प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर के लिए बहुत सारे बच्चे परेशान है, कौन सा बुक से कौन सा, किसी बुक से तैयारी करो, किसी बुक से तैयारी करो, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मारो, कहीं से भी मारो, लेकिन प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर लगाओ यार। बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं, वहां से जाके करो, क्या दिक्कत है। इंसान जब मेहनत करने को तैयार होता है ना, तो कभी भी गरीबी और क्या बोलते हैं नाकामयाबी, पैसा कभी भी उसके सक्सेस को नहीं रोक सकता है। क्योंकि अगर वो जिद पे होता है, दुनिया की कौन ताकत उसको रोक देगी यार। रुकता कौन है जो जिद पे नहीं होता? रुकता कौन है जिसके अंदर हौसला नहीं होता? रुकता कौन है जिसके अंदर मन नहीं होता कि अपनी गरीबी को दूर कर सके? रुकता वो है, रुकता वो नहीं है जिसके अंदर हौसला हो। देखिए पैसा हो या ना हो दोस्तों, मैं बता रहा हूँ, बुक्स हो या ना हो, ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन हो या ना हो, लेकिन अगर किसी बंदे के अंदर जज्बा है RPF CONSTABLE एसआई की भर्ती एग्जाम क्लियर करने का, यूट्यूब पे हजारों कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट पड़े हुए हैं, वो पढ़ के वो सिलेक्शन ले सकता है। और अगर किसी के अंदर जज्बा ना हो पढ़ने के लिए, लाखों का सब्सक्रिप्शन, लाखों हजारों का बुक्स खरीद ले, यहां से पढ़े वहां से पढ़े, कभी सिलेक्शन नहीं होगा। मैं इसे लिख के ले लो, क्योंकि जज्बा पैदा करना पड़ता है यार, अंदर से अपने आप को चलाना पड़ता है, अपना हंड्रेड परसेंट देना पड़ता है सिलेक्शन लेने के लिए। कोई तुम्हारे लिए नहीं आएगा कि भैया मैं तुम्हारा सिलेक्शन करा दे रहा हूँ, ये करा दे रहा हूँ, वो करा, कोई नहीं आएगा। तुम्हारे दोस्तों बैकअप कौन है? सिर्फ तुम हो। तुम कोई अरबपति के बेटे नहीं हो, ना ही तुम कोई करोड़पति के बेटे हो। तुम ये बिजनेस खड़ा कर दोगे, चाय बेच लोगे, कॉफी बेच लोगे, सिंघाड़ा बेच लोगे, अरबपति बन जाओगे।
फालतू की बात है। तुम्हारे बाप माँ कोई इतना बड़ा धन छोड़ के नहीं गया कि तुम बिजनेस करोगे तो अरबपति हो जाओ एक से दो दिन के अंदर। नहीं मेरे दोस्त, तुम तुम हो, गरीब हो, ये चीज याद रखना। तुम्हारे पास एक ही बहुत बड़ा ऑप्शन है, वो है भैया सरकारी नौकरी का ऑप्शन। एक बार सरकारी नौकरी हो गई ना, एक बार ये लोग तुम्हें ताने मार रहे हैं ना कि मुंह फेंक के सरकारी नौकरी मारना, वो क्या उसका बाप भी आके पैर पकड़ के जाएगा मेरे दोस्त। तो किसी के ऊपर भरोसा नहीं करना, भरोसा अपने ऊपर करना, यही आपकी ताकत है। और अगर आप चाहो तो दुनिया की ऐसी कोई चीज नहीं जो आपका सिलेक्शन रोक दे। बस मेहनत करने से पीछे मत हटना और अपना हंड्रेड परसेंट देना। और ये जो जज्बा है तुम्हारे अंदर सिलेक्शन लेने का, अपने माँ बाप का नाम रोशन करने का, ये जज्बा कभी कम नहीं होना चाहिए। दुनिया में कुछ भी कम हो जाए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और जो सुपर थर्टी मूवी का डायलॉग है ना, सुने हो ना, कि तुम्हें क्या चीज का शर्म आ रहा है यार, भूख से, गरीबी से, लाचारी से, लोगों के तानों से, नाकामयाबी से, ऐसे भी तुम मरे हुए हो। तुम दुनिया में कुछ करने के लिए थोड़ी पैदा हुए। तुम्हें लोग कोई काउंट करता है क्या? कोई गरीब का कोई काउंटिंग होता है इस देश में? कुछ नहीं होता। सिर्फ एक ही बार काउंट होता है जब जनगणना होती है तब, वरना कोई गरीब को देखता है? नहीं देखता है। लेकिन एक सरकारी नौकरी वाले को, एक एक क्लास जॉब वाले को, इसके पास अच्छा फेम हो, अच्छा पैसा हो, दुनिया में हर कोई इसका पूजा करता है। तो तुम भी अपने लाइफ में ऐसा इंसान बनो ना कि तुम्हारा भी दोस्तों पूजा हो, हर कोई तुम्हें पूछे। सिर्फ जनगणना के टाइम तुम्हारा गणना ना हो, तुम्हारा गणना उसमें भी हो जब लोगों कोई फंक्शन हो, प्रोग्राम हो, तुम्हें चीफ गेस्ट करके बुलाया जाए, ठीक है, गणना तुम्हारे उसमें होना चाहिए। कोई भी तुम्हें देखे तो कभी भी ऐसा नहीं कि शर्म नजर से देखे, भाई प्राउड से देखे कि अरे भैया तुम तुम इंस्पिरेशन बनो अपने गांव के लिए, अपने सर के लिए, कि अपने गांव में एक लौता लड़का है जो कि RPF CONSTABLE एसआई की भर्ती में एसआई बन के उबड़ा, कांस्टेबल बन के उबड़ा। अपने एरिया के में मिसाल पैदा करो, अपने आप से जिद करो, दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं तुम्हारे जिद और तुम्हारे मेहनत के आगे आ सके। तो बस मेहनत करने को तैयार रहो, सिलेक्शन होगा, इसकी गारंटी मेरी रही। जय हिंद, जय भारत। और कभी भी अपने आप को नाकामयाब मत समझना, कभी भी अपने ऐसे मत समझना कि भैया मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, मेरा सिलेक्शन होगा। दुनिया में कोई तुम पे विश्वास करे या ना करे, खुद पे विश्वास करना, ये तुम्हारी खुद पे विश्वास करने की आदत है ना, ये तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। दुनिया में कोई भी तुम्हारा साथ देने नहीं आएगा मेरे दोस्त। गरीब रहोगे हर कोई लात मारेगा, हर कोई घृणा के नजर से देगा। क्योंकि हमेशा कहता हूं कि एक सरकारी नौकरी की तैयारी करने वाला लड़का किसी को पसंद नहीं है, किसी को पसंद नहीं। सोसाइटी तुम्हें गाली देगी, तुम्हारे आस पड़ोस वाले हर कोई तुम्हें ताना मारेंगे, नीचे दिखाएंगे। लेकिन जिस दिन तुम्हारा सरकारी नौकरी हो गया, एक सरकारी नौकरी पाया हुआ लड़का हर किसी को पसंद है, हर किसी को पसंद है, मैं बता रहा हूं, हर किसी को। ऐसे कहते हैं ना, आईएएस की तैयारी करने वाला किसी को पसंद नहीं है, लेकिन बना हुआ आईएएस साला दुनिया को सबको पसंद है। तो बना हुआ आईएएस बनो, बना हुआ दोस्तों RPF CONSTABLE ऐसा ही बनो, सिलेक्शन लेके दिखाओ यार, माँ आपका नाम रोशन करो। जब तुम्हारे पापा देखे तो तुम्हारे नाम से वो घमंड से सर ऊंचा करके चलना चाहिए कि मेरा बेटा ऐसा है और वैसा है। तो इसी घमंड के साथ तैयारी करो, सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है, कुछ भी डाउट रह गया हो कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझे कमेंट कर देना। मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में ऐसी इन्फॉर्मेशन के साथ। बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत। बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।